अगर आपको याद हो तो पिछले साल में आपको चालिस से पचास के बीच में हार्ट अटेक या हार्ट श्रोक की जो समस्या है या इनके कारण से जो डैथ हुई है उनके बारे में आपने सुना होगा और उसमें एक चीज कोमन सुनी होगी कि इन लोगों को जो हार्ट अटेक आया है या हार्ट श्रोक हुआ है वो उनको जिम में हुआ है या फिर कोई डांस वगरे करते हुए हुआ है तो आज हम इनी इपर टॉपिक को कबर करेंगे और जानेंगे कि ऐसी क्या कंडिशन सोजाती है जिसके वज़े से इनको या तो ज बिम में आटेक आता है या फिर ऐसे कोई एक्टिविटी करते हुए जिसमें वक आउट होता है तो इनका क्या कारण होता है और यह संख्या तेजी से क्यों बढ़ रही है और आप इससे कैसे बस सकते हैं अगर वीडियो के जानकर ही पसंद आए तो जरूर शेयर करना क्यों कि जो रिपोर्ट्स हैं उनमें किसी तरह का कोई प्रॉब्लम पहले से नहीं दिखाई देता है तो ऐसे में ऐसी क्या कंडिशन बन जाती है या ऐसी क्या चैन्जिस हो जाते हैं जिसकी वज़े से इन लोगों को यह प्रॉब्लम हो जाती है और उनकी डेथ हो जाती है तो च इसमें की लगभग 200-200 लोगों को एकटा कोई इवेंट हो रहा था और उसमें उन लोगों को सभी को कार्डिक अरेस्ट आया था तो अगर आपने इसके बारे में नहीं पढ़ा है तो इसका आर्टिकल जरूर पढ़िए और साइद ये बोहान सहर का या फिर चीन का कोई सहर था अभी मुझे नाम्यान नहीं है और उन पर या दूसरा टॉपिक है और आज हम बात कर रहे हैं कि इस तरह के केस क्यों बढ़ रहे हैं तो फ्रेंट सब्सक्राइब पहली बात यह है कि आजकल की जो जनरेशन है उनमें अपनी फिगर को लेकर या फिर अपनी बॉड़ी शेप को लेकर के एक पैरमेटर तैकर रखा है क यह दूसरी चीज होती है हाट इस्टों की हाट अटेक की जो लोगों में ज्यादा होता है जो लोग काफी इंट्रोबर्ड होते हैं जो अपनी भावनाव को बाहर व्यक्त नहीं करते यह पुरहाना रिसार्च है लेकिन आभी जो यंग एज में होने वाले अटेक की बात कर पर लोग फिर कोई एंसी डांस वगहरा करने वाले लोगों यह दिकत हो रही है इसकाा रीजन होता है कि हा जो लोग भी जोइन कर रहे हैं पहले तो वो ऐसी जिम पर चले जाते हैं जहा पर कोई प्रफेशनल ट्रेनर नहीं होता है जिनके पास कोई डिग्री नहीं होती है बस मशीने रखके रोन लोगों ने खोल रखा है इसका दूसरा रीजन होता है कि अगर आप कोई प्रोपेशनल या अच्छे जेम या सेंटर में जाते भी हैं तो कुछ टेस्ट हैं जो आपको पहले जरूर करा लेना चाहिए और उनसे पहले आपको डॉक्टरी सलहा जरूर ल लेने चाहिए इनमें सबसे पहले होती है कि ब्लेड रिपोर्ट जिसमें कि आपको पता चलेगा कि आपको किसी तरह का इंफेक्षिन है या फिर आपको शुगर की बीमारी है या फिर आपको कोई कोई दूसरी केलेस्टरोल वगएरा को लेकर को प्रॉब्लम तो नहीं हो र इसके बाद आपको लिपिट प्रोफाइल टेस्ट भी कराना जरूरी होता है इसके और इसके बाद होता है इसके बाद होता है स्ट्रेस टेस्ट तो यह सारे टेस्ट कोई भी जिम जोइन के पहले आपको करा लेना है नेक्स चीज होती है कि अगर आपने कोई जिम जोइन कि प्रॉपर चार्ट रहता है उसको जरूर फॉलो करें और अपने मन से जो सप्लिमेंट्स आप लेते हैं होता यह है कि हम जल्दी से जल्दी बैठतर रिजल्ट पाना चाहते हैं तो ऐसे में कुछ ऐसे प्रोड़क्ट का यूज कर लेते हैं जो आपके वेट को बहुत जल्दी करना कि हम जल्दी से जल्दी तक करते हैं जिसकी हमेट आपकी बॉड़ी को नहीं होती है अचाहनक से आप अपनी बॉड़ी को स्टोक दे रहे हैं दर्द दे रहे हैं तो इस तरीके से देखने को मिलता है अब हम हम बात करते हैं यह तो रीजन हुए लेकिंट ऐसा क्या हो जब दापने जाता है जिसकी वज़े से आपको इस तरह के दौरे साम करना है वर या सब से बड़ा रिजन होता है अपने जिम के दौरान सब्सक्राइब अब क्यूं नमाद सब्सक्परण कीवiox algo जाती है Кलिक दैपकर हुथ लेना चाहिए ताइम और तौ आपने शेहत का हिसाफ से ही आपको वर्क ख्रॉफ कर ना चाहिए तो इसमें उल्हूता शह स्टैरो तौ तो संबgoraffies और इस तरह के हाथ से हो जाते हैं तो इन सबी चीजों को आपको जरूर ध्यान देना चाहिए और आपने जो डॉक्टर है उनसे गाइडेंस लेखने के बाद ही आप किसी तरह की जेम या ऐसे हैवी वरकाउट करें तो आई वोफ आपको यह जानकरी पसंद आई होगी और जानकरी पसंद आए तो उसे जरूर ज़्यादा शेयर करें और अगर आप भी कोई जेम या इसी तरह के हैवी वरकाउट करते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाल ली है या नहीं ली है यह जरूर कमेंट में बताएं और नहीं ली है तो एक बार जरूर उनसे कंसर्ट करें यह सारे टेस्ट जो मैंने पता है उनको जरूर कराएं और उसके बाद आप अपनी जेम या जो भी बरकाउट आप करते हैं वो कर सकते हैं तो आई हो वीडियो जानकर यह पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेयर कर करें आपका धन्यवाद